हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to another session. और शायद मैं आखिरी बार ये बोल रहा हूँ FastTrack बैच के लिए, है ना। Welcome back to another session, क्योंकि बच्चों आज इस FastTrack बैच में हम सिलेबस को खत्म करने वाले हैं। This is the last topic of grade twelfth physics. हाँ, न्यूक्लियर फिजन और फ्यूजन बचा हुआ है, जो एक छोटा सा बैकलॉग है जो कल कर देंगे हम, बट टेक्निकली आज बच्चों आखिरी सेशन हो रहा है हमारे FastTrack बैच का। I am so emotional, so happy as well कि आपको जो मैंने कमिटमेंट करी थी कि भाई शुरू से लास्ट तक पूरा FastTrack में सिलेबस ख़त्म करेंगे और ट्वेल्थ का सिलेबस इलेवेंथ से काफ़ी पहले फिनिश करवा दूंगा बच्चों, और वो प्रॉमिस आज पूरा करके बहुत अच्छा लग रहा है, है ना। तो न्यू ईयर के पहले पहले बच्चों हमने इसको ख़त्म कर लिया है। How are you feeling, please let me know. And also आज एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने वाला हूँ, जिसमें मैं बहुत टाइम से काम कर रहा था। I was working on a project for you people, ठीक है, ताकि बहुत स्ट्रीमलाइन तरीके से आपको बहुत अच्छे क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिए जा सकें। तो उसका एक सरप्राइज है बच्चों, जो मैं आपको अभी बेसिक इन्फॉर्मेशन शेयर करने के बाद वो सरप्राइज आपके सामने रिवील करने वाला हूँ। एंड इससे अच्छा दिन नहीं हो सकता उस चीज़ के लिए। क्या कहते हो बच्चों, आज से अच्छा दिन नहीं हो सकता उस सरप्राइज के लिए, क्योंकि आज बहुत बड़ा दिन है। आज हम लोग logic gates कर रहे हैं, जो कि आखिरी टॉपिक है। कम्युनिकेशन सिस्टम आपके सिलेबस में नहीं है बच्चों, तो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। सीबीएसई में भी नहीं है और NEET एग्जाम में भी नहीं है आपके सिलेबस में कम्युनिकेशन, ठीक है। तो यस बच्चों, हमने कर दिखाया, हमने फिनिश कर दिया टाइम रहते। और ऐसा नहीं है कि हमने भगाया है सिलेबस को, हमने रोज क्लासेस करी हैं इसलिए हमारा सिलेबस जल्दी हुआ है। हमने कम क्लासेस नहीं करी हैं, हमने रे ऑप्टिक्स में 10-10 सेशंस लिए हैं, वेव ऑप्टिक्स में 6 से 7 सेशंस लिए हैं। तो जैसे लॉन्ग टर्म बैचेस में आपको ऑफलाइन क्लासेस के अंदर जितने लंबी क्लासेस में पढ़ाया जाता है, उतनी ही लंबी क्लासेस में पढ़ाया गया है। और जो अब मैं आपको सरप्राइज शेयर करने वाला हूँ आपके साथ, वो देख के आपको और ज़्यादा खुशी मिलेगी, ठीक है। तो चलिए फटाफट फटाफट एक बार इंट्रोडक्शन कर लेते हैं और मैं जल्दी से आपके साथ वो सरप्राइज शेयर कर देता हूँ बच्चों, और फिर हम logic gates को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलिए एवरीवन, तो एक बार दिल भी बना दो यार चैट बॉक्स में, ऐसे थोड़ी ना चलता है, है ना। फिनिश्ड लाइक धोनी, सही बात है, सही बात है बिल्कुल। तो आप मेरे बारे में ऑलरेडी जानते हैं, आज मैं इसमें टाइम वेस्ट नहीं कर रहा। सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन भी दबा देना बच्चों, और T dot M E slash Unacademy NEET toppers हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन आखिरी के कुछ महीनों में आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा। और अभी बहुत सारे यहाँ पे नए बैचेस लॉन्च हो रहे हैं, उम्मीद बैच आ रहा है यहाँ पे, पहल बैच आ चुका है यहाँ पे बच्चों, अभ्यास बैच आ चुका है। तो ये सारे बैचेस आपको NEET 2021 के रिवीजन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं और टॉप एजुकेटर्स अनअकैडमी के आपको यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं ऑन अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म, ठीक है। ये सारे फीचर्स तो आपको इसके पता ही है बच्चों। और अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप जी जी लाइव कोड लगा के सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं।
जी जी लाइव कोड लगाने के बाद बच्चों आपके पास अलग अलग ऑप्शंस हैं। तीन महीने का ऑप्शन फिफ्टीन थाउजेंड का है, सिक्स महीने सिक्स मंथ्स का ऑप्शन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का है, और वन ईयर और टू ईयर का ऑप्शन वो बच्चे ले सकते हैं जो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में एग्जाम देने की प्लानिंग कर रहे हैं, राइट। साथ ही साथ आपके पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन है जहां पे आपको पर्सनल कोच मिलते हैं। पर्सनल कोच आपको कैसे हेल्प करेंगे, ये आपको स्टडी प्लानर्स देंगे। तो कई बच्चों के साथ होता है कि वो खुद से अपनी पढ़ाई को प्लान नहीं कर पाते, कब Physics पढ़ना है, कब Chemistry पढ़ना है, कब बायो पढ़ना है, कौन कौन से चैप्टर कब कब करने हैं, आप खुद से अपना प्लान नहीं बना पाते, टाइम टेबल नहीं बना पाते, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपके पर्सनल कोच आपको उसमें हेल्प करेंगे बच्चों। और यहाँ पे भी आप सेम कोड जी जी लाइव लगा के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में भी मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हैं। सिक्स मंथ्स का भी ऑप्शन है यहाँ पे जो कि थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का है। This is one of the very good option that any NEET 2021 aspirant can have, क्योंकि यहाँ पे आपको छह महीने का सब्सक्रिप्शन भी मिल रहा है, साथ में पर्सनल कोच भी मिल जाते हैं। ठीक है बेटा, चलिए तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। जी जी लाइफ कोड लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो बच्चों। अब आते हैं सरप्राइज पे, ठीक है, फिर पढ़ाई शुरू कर देंगे। ओके एवरीवन, तो सरप्राइज के लिए अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, एक्साइटेड हैं, तो थोड़ा एक्साइटमेंट चैट बॉक्स में भी दिखा दो। Come on everyone, come on. Excitement कम ना होने पाए, जोश ना कम होने पाए, है ना। मैं थोड़ा इमोशनल हो गया हूँ वैसे तो, तो शायद आप भी हो गए होंगे, बट ठीक है यार, चलता है, है ना। इतनी खुशी का दिन है कि आज सिलेबस खत्म होने वाला है, बहुत बड़ी बात है बच्चों। तो गाइस सबसे पहले तो सरप्राइज में आपको ये जानना पड़ेगा कि ये लिंक है जो मैंने बहुत पहले ही आप लोगों के साथ शेयर कर दिया था। अगर आपने अभी तक इस लिंक को नहीं चेकआउट किया है तो अब कर लेना। Link T R, T R के बाद डॉट लगाना है डबल ई, है ना। ये ट्री है, ये वही बरगद का पेड़ है हमारा, आपको पता ही है बरगद के पेड़ से कुछ ज़्यादा ही है ना, आ, उस, उसको सुन के थोड़ा इमोशनल सा हो जाता हूँ, कुछ अलग ही बॉन्ड है मेरा। तो यहाँ पे भी आपको ट्री दिखाई दे रहा है, स्लैश Gaurav Gupta, ठीक है, ये मेरा नाम है बच्चों। ये लिंक आप जैसे ही खोलते हैं, अभी मत खोलना, बाद में कभी भी खोल लेना, तो इसमें आपको सभी सेशंस के नोट्स, पीडीएफ नोट्स और डीपीपीज मिल जाते हैं। आज तक आपको डीपीपी 10 क्वेश्चन 15 क्वेश्चंस का ही मिलता था, क्योंकि हमारे पास थोड़ा टीम में है ना, बैक एंड में थोड़ी सी परेशानी चल रही थी, हम बहुत अच्छे से आपको वैसी डीपीपी नहीं दे पा रहे थे जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो सकती थी। तो बच्चों आज बस वही हो गया है जो नहीं हो पाया था, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों आपको कुछ बहुत अमेजिंग मिलने वाला है अब, और वो अमेजिंग चीज़ बच्चों ये है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्या चीज़ है वो बहुत अमेजिंग चीज़ बेटा। तो वो अमेजिंग चीज़ बेटा ये है, और ये अब आपके साथ बच्चों शेयर किया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट पे मैं बहुत दिनों से काम कर रहा था बच्चों, और फाइनली हमारी अमेजिंग डीपीपी बन के तैयार होना शुरू हो गई है, ठीक है। सबसे पहले आपको मैं सेमीकंडक्टर की डीपीपी दे रहा हूं बच्चों।
लगभग यहाँ पे हर चैप्टर में 45 क्वेश्चंस होंगे, उनका आंसर की दिया जाएगा, उनका सॉल्यूशन दिया जाएगा और हर एक चैप्टर के लिए आपको डीपीपी दी जाएगी, क्योंकि अब जो समय है वो प्रैक्टिस का है। अब जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा आपके मार्क्स बढ़ते जाएंगे बच्चों। एक बार सारी थ्योरी आपको करा दी गई है, अब आपको डीपीपी दिया जाएगा, उसका डिस्कशन भी होगा स्पेशल क्लास के अंदर, मैं बताऊंगा कैसे हम वो सब प्रोसीड करने वाले हैं। और बहुत जल्दी हम लोग एक क्रैश कोर्स लॉन्च कर रहे हैं, वहाँ पे भी आपको ये डीपीपी बहुत ज़्यादा मदद करेगी, क्योंकि आप क्रैश कोर्स में पढ़ाई करोगे और डीपीपी से करोगे आप प्रैक्टिस। तो बरगद का पेड़ यहाँ पे भी है, ठीक है। तो देखो बरगद का पेड़, उसके नीचे फील विद जीजी सर, ठीक है बेटा। ये हमारा छोटा सा एक वाटर मार्क है ताकि आपको हमारी याद आ जाए जब आप हमारा डीपीपी सॉल्व करोगे तो, ठीक है। डीपीपी कैसा दिखता है अगर शायद आपको जानने में इंटरेस्ट हो तो मैं दिखा देता हूँ। वैसे आप इसको डाउनलोड उसी लिंक से कर सकते हो जो लिंक मैंने अभी आपको दिया, ठीक है। तो ये देखो बच्चों, जैसे बिल्कुल प्रॉपर आपको बुक्स में क्वेश्चंस मिलते हैं या फिर अलग-अलग बुकलेट्स में क्वेश्चंस मिलते हैं, ये थोड़ा साफ-साफ अभी दिखाई नहीं दे रहा होगा आपको, है ना, ये ब्राइटनेस की वजह से है बच्चों, ठीक है। स्क्रीन की ब्राइटनेस की वजह से शायद आपको अभी बहुत अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है, थोड़ा जूम कर देता हूँ, थोड़ा दिखाई देगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन नंबर वन, फिर क्वेश्चन नंबर टू, फिर क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका इस वाटर मार्क को थोड़ा और हल्का करवा रहा हूँ मैं, ठीक है। वो हल्का मतलब आप समझ रहे हो ना, और लाइट हो जाएगा, तो आपको टेक्स्ट को पढ़ने में कोई परेशानी नहीं होगी। वैसे अभी भी आराम से दिख रहा है, मैं यहाँ पे आराम से सब कुछ पढ़ पा रहा हूँ। शायद आपको थोड़ी दिक्कत हो रही होगी क्योंकि फॉन्ट आपके लिए बहुत छोटे हैं, लेकिन जब ये आपके सामने आएगा तो फॉन्ट छोटा नहीं लगेगा, ठीक है। उतना ही फॉन्ट है जितना एक बुक में होता है, ठीक है एवरीवन। तो ऐसे देखिए क्वेश्चंस हैं इसमें लाइन से बच्चों, और ये ऐसा चलता जाएगा। सोचो ऐसा अगर आपको सभी चैप्टर के लिए मिल जाए तो बहुत ज़बरदस्त हो जाएगा बच्चों। और हमारा जो सपना है, है ना, 160 प्लस स्कोर करने का, उसे अब कोई रोक नहीं सकता, राइट एवरीवन? कोई नहीं रोक सकता हमें, राइट बेटा? कुछ बच्चे बोल रहे सर आंसर का क्या है, इसमें आंसर भी है क्या? दिखाता हूँ ना बेटा, अभी देखते जाओ बस, है ना, तुम बस अभी देखते जाओ इसमें क्या क्या है, सब कुछ तुम्हें दिख जाएगा। थोड़ा ब्राइटनेस एक बार मैंने कम कर दी है ताकि तुम्हें आसानी से सब कुछ दिख जाए, है ना। तो ऐसे सारे क्वेश्चन है बेटा। ये जो फील जी जी सर लिखा है ये थोड़ा सा उसकी ब्राइटनेस कम हो जाएगी अभी, तो नया डीपीपी जो बन के आएगा वो आपके उसमें लिंक में अपलोड हो जाएगा बच्चों। तो ऐसे देखते जाओ, 38 क्वेश्चंस दिए मैंने अभी आपको सेमीकंडक्टर में, और मेरे ख्याल से 10 से 15 क्वेश्चन इससे पहले दे चुका था मैं, है ना बच्चों। 10-15 क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी दे चुका था, ये सभी चैप्टर्स का है, ठीक है। हमारे पास इसका सभी चैप्टर का बन चुका है बच्चों, धीरे धीरे आपको अपलोड होता जाएगा। यहाँ पे आपको दिखती है बेटा आंसर की, ठीक है, सभी क्वेश्चंस की आंसर की यहाँ पे दिखती है, डोंट वरी, बिल्कुल साफ साफ दिखाई देगा, डरना मत उसको देख के। और आंसर की के साथ साथ यहाँ से शुरू होता है आपका सॉल्यूशन, ठीक है, हिंट एंड सॉल्यूशंस। तो ऐसा नहीं है कि मैंने आपको सिर्फ डीपीपी दे दी और आपसे एक्सपेक्ट करूंगा कि तुम खुद ही सॉल्व कर लो, यहाँ पे सॉल्यूशंस भी आपको दिया जा रहा है। अगर हो पाया तो मैं भी आपको सॉल्यूशन करा दूंगा, ठीक है। अगर मैं स्पेशल क्लास में क्लासेस ले पाया तो इसमें से कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन जो होंगे वो मैं आपको सॉल्व करा दूंगा क्लास में, लेकिन सभी क्वेश्चंस के यहाँ पे आपको सॉल्यूशंस, आंसर्स सब कुछ दिए हुए हैं।
इस क्लास के तुरंत बाद सेमीकंडक्टर की डीपीपी आपको उसी लिंक पे मिल जाएगी जो लिंक मैंने आपको अभी अभी बताया। कैसा लग रहा है बच्चों, कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है ना? मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि अब मेरे बच्चों को, मेरे प्यारे प्यारे मासूम बच्चों को कोई नहीं रोक सकता अच्छा रैंक लाने से, है ना एवरीवन। तो अब हम रिवीजन के सेशंस तो लेंगे, वन शॉट के सेशंस तो लेंगे, लेकिन जो प्रैक्टिस बोलते हैं ना कि बहुत ज़रूरी है Physics के अंदर, वो भी करेंगे बच्चों, और ज़बरदस्त तरीके से करेंगे, क्योंकि हर चैप्टर में आपके पास अब मेरी तरफ से दिया हुआ एटलीस्ट 45 क्वेश्चंस तो होगा बेटा। और ये तो सिर्फ डीपीपी है, इसके अलावा जब मैं सेशंस लूंगा तो वहां पे भी हम प्रैक्टिस करेंगे, वहां पे भी 10, 15, 20 क्वेश्चंस वहां से भी करेंगे। और बच्चों ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। एक बार जल्दी से थोड़े दिल बना दो, लाइक कर दो सेशन को और इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये बात पता चल जाए, ठीक है। और मेरा लिंक ये आप शेयर कर दो जिन भी बच्चों को करना है, तो उनको पता चल जाएगा कि भाई यहाँ पे सारी डीपीपीस मिलने वाली हैं। एक लिंक है, सिंगल लिंक है, क्योंकि हर बार अलग अलग जगह पे डीपीपी दूंगा तो तुम खुद कंफ्यूज हो जाते हो कि कहाँ से डाउनलोड करें, क्या करें, है ना। ये लिंक एक बार बस डालो, इसको गूगल में डाल दो, खुल जाता है, और वहां पे आपको एक डीपीपी का फोल्डर मिल जाएगा, उसके अंदर आप सारी डीपीपीज को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, राइट एवरीवन। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया एवरीवन। तो I am very happy today, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया, और इस प्रोजेक्ट पे काफ़ी बहुत टाइम लगता है बच्चों, है ना, ये सब करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। It takes a lot of effort. मतलब आप समझिए, पहले तो क्वेश्चन चुनना होता है, we hand pick the questions कि ये क्वेश्चन बच्चा करेगा तो उसके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ये क्वेश्चन करेगा तो बेनिफिशियल होगा। तो आप सोचो हर चैप्टर में 40-45 क्वेश्चन चुनना ही बहुत बड़ी बात है। उसके बाद उन क्वेश्चंस को टाइप करवाना, फिर उसमें एरर्स के लिए चेक करना, और मैं वैसे ये तो नहीं कह सकता कि बिल्कुल एररलेस होगा ये, बट 98% की गारंटी दे सकता हूँ आपको एरर नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि इसको मैंने प्रूफ रीड करवाया हुआ है, तो आपको एरर्स नहीं मिलेंगे इसमें। अब बेटा एक दो एरर्स तो वैसे देखोगे तो बड़ी बड़ी बुक्स में भी दिख जाते हैं, वो ह्यूमन एरर है, वो कोई उसको ठीक नहीं कर सकता, बट ऐसे एरर्स होंगे कि आपको पता चल जाएंगे। तो एक दो मुश्किल से मिलेंगे। 45 क्वेश्चन में अगर एक क्वेश्चन में एरर मिल गया तो अलग बात है, वरना सारे क्वेश्चंस बिल्कुल फुल प्रूफ है, ठीक है, ढंग से उसको दोबारा एक बार देखा गया है टाइप होने के बाद में, ठीक है बेटा। चलिए तो बहुत बढ़िया, I hope you all are excited about it. और बच्चों आप बहुत अच्छे से तैयारी करो, तुम्हें कोई रोक सकता है अगर सिलेक्शन लेने से तो वो तुम खुद हो, और मुझे नहीं लगता कि तुम खुद को रोकोगे, है ना बेटा। अब तुम्हारे पास इस चैनल पे सारे रिसोर्सेज हैं, और हमने देखो ईमानदारी के साथ पूरा सिलेबस करवाया सबसे पहले, विच इज़ देखो यहीं से इंटेंट समझ में आता है, वरना हम भी चाहते तो वन शॉट क्रैश कोर्स, है ना, शुरू से ही वही सब हम शुरू कर देते और हो जाता ख़त्म, है ना। बट बेटा सिलेबस करना बहुत ज़रूरी होता है, बड़ी बड़ी बातें करने के बजाय सबसे इंपॉर्टेंट होता है बेटा इंटेंट। तो हम आपको इंटेंट दिखा रहे हैं, देख लो यार, पूरा सिलेबस करा के दिया है, पूरी डीपीपी दे रहा हूँ, बहुत मेहनत लगती है, आपको शायद फील हो गई होगी, और ऐसे हर चैप्टर का देने वाला हूँ, राइट एवरीवन। तो चलिए बहुत बढ़िया, अब स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, और जो एक टॉपिक हमारा रह गया है दैट इज logic gates, उसको भी पूरी फील के साथ खत्म करते हैं, उसमें भी कोई कमी नहीं रहेगी। आज तक किसी टॉपिक में बिना फील के हमने पढ़ाई करी नहीं है, तो logic gates को कैसे बिना फील के पढ़ लेंगे, है ना एवरीवन, राइट? चलिए बहुत बढ़िया। कैसे खोलूँ लिंक? लिंक के लिए बस आपको वो टाइप करना है गूगल में और वो अपने आप खुल जाता है, ठीक है, राइट एवरीवन। चलिए, वो एक वेबसाइट की तरह है, उसको खोलोगे तो एक वेबसाइट से आपको खुल जाएगा, ओके। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बच्चों, है ना, क्लास को स्टार्ट करते हैं बेटा। देखो यार, ये logic gates क्या होता है? लॉजिक गेट कोई डिवाइस नहीं है, कोई कंपोनेंट नहीं है। जैसे रजिस्टर एक कंपोनेंट है, ट्रांजिस्टर एक कंपोनेंट है, कैपेसिटर आप कंपोनेंट देख सकते हो। लॉजिक गेट आपको ऐसे दिखाई नहीं देता कि अच्छा इसको लॉजिक गेट कहते हैं। It is just logic, ये सिर्फ लॉजिक है और कुछ नहीं है, ठीक है। अब देखो, लॉजिक गेट को समझने से पहले बच्चों दो टाइप के सिग्नल्स होते हैं। एक होता है एनालॉग सिग्नल। एनालॉग सिग्नल लगातार चेंज होता है, जैसे ऑल्टरनेटिंग करंट का ग्राफ देखा होगा ना, ऐसा कुछ। तो ये लगातार चेंज हो रही है इसकी वैल्यू, कभी तो जीरो हो जाती है, फिर थोड़ी बढ़ जाती है, फिर मैक्सिमम हो जाती है, फिर जीरो। तो इसमें कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है, zero, zero point one, zero point two, zero point three, ऐसे कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है। जब ऐसे कंटिन्यूअसली चेंज होती है सिग्नल तो उसको क्या बोलते हैं, कौन सा सिग्नल है वो? एनालॉग सिग्नल। लेकिन एक डिजिटल सिग्नल भी होता है जिसपे लॉजिक गेट काम करता है। डिजिटल सिग्नल में सिर्फ दो ही चीजें होती हैं, high low, zero one, that's it, ठीक है। जीरो का मतलब होता है बेटा लो, लो यानी कि ऑफ है चीज, और वन का मतलब होता है हाई, हाई मतलब ऑन है। आपने शायद ऐसी स्विच देखी होगी लाइफ में, कभी ना कभी तो देखी होगी, सच सच बताओ, ऐसा स्विच देखा होगा आपने, है ना, कि यहाँ पे एक डंडा बना होता है, यहाँ पे एक गोला बना होता है। कुछ लोग नहीं जानते होंगे कि ये क्या होता है, मैं आपको बता देता हूँ, ये वही है, डिजिटल सिग्नल के सिंबल हैं वन और जीरो। अगर आप इस स्विच को जीरो की तरफ रखेंगे तो वो ऑफ हो जाएगा, करंट कंडक्ट नहीं करेगा। लेकिन अगर आप इसको वन की तरफ रखेंगे तो वो कंडक्ट करेगा। वन का मतलब होता है बेटा ऑन, है ना। तो यहाँ पे वन और जीरो के बीच में और कुछ भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि जीरो पॉइंट वन थोड़ा सा जल रहा है, या तो आपके घर में ट्यूबलाइट जलती है या तो बंद रहती है, ऐसा थोड़ी थोड़ा सा जलती है। चलो अब वोल्टेज वोल्टेज कम आ रहा है किसी दिन और डिम लाइट हो गई, वो अलग बात है, है ना, उसकी बात नहीं कर रहा मैं। लेकिन या तो ऑन या तो ऑफ, ये दो ही ऑप्शंस होते हैं बेटा। तो इसको हम यहाँ पे डिजिटल सिग्नल्स कहते हैं। लॉजिक गेट जो है हमारा वो इसी पे काम करता है। अगर हाई आउटपुट होगा या हाई इनपुट होगा तो ऐसे ग्राफ बनेगा ऊपर की तरफ, है ना, ऊपर की तरफ, और अगर लो होगा तो जीरो हो जाता है, ठीक है। चलिए इस पे और अच्छे से डिस्कशन करेंगे हम लोग। सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं बच्चों कि ये लॉजिक गेट आखिर होता क्या है। अच्छा, कितने बच्चे यहाँ पे स्कूटी चलाते हैं, स्कूटी, बाइक, या चलो चलाए नहीं हो तो कभी स्टार्ट तो किया होगा।
जब मैं छोटा था बाइक पे पैर तो मेरा नहीं पहुंचता था, बट मैं उसको फुल स्टैंड में लगवा के किसी से कि भैया इसको फुल स्टैंड में लगा दो, अपने मेरे पापा की जो गाड़ी थी उसके ऊपर बैठ के बढ़िया सेल्फ स्टार्ट मार के स्टार्ट करके, है ना, बढ़िया आ, कम से कम फीलिंग तो लिया करता था कि देखो मुझे स्टार्ट करना आ गया गाड़ी को, चाबी घुमाओ, है ना, किक से स्टार्ट करो, सेल्फ से स्टार्ट करो, करा है कभी? करा होगा, है ना। तो एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है, अगर आप उसमें स्कूटी को स्टार्ट करना चाहते हो तो चाबी ऑन करने के बाद, ठीक है, की का इग्निशन ऑन करने के बाद अगर सिर्फ सेल्फ वाला बटन दबाओगे ना तो वो स्टार्ट नहीं होता। नोटिस किया है कभी? सिर्फ सेल्फ वाला बटन दबाओ स्टार्ट नहीं होता। और क्या करना पड़ता है उसके साथ बताओ, चैट बॉक्स में बताओ। सिर्फ सेल्फ से स्टार्ट नहीं होता, एक और काम करना पड़ता है, एक और चीज़ दबानी पड़ती है साथ में, वो क्या है? वो क्या है बेटा? ब्रेक। सही बात है, ब्रेक दबाना पड़ता है। अगर आप सिर्फ सेल्फ दबाओगे तो स्टार्ट नहीं होता वो, आपको सेल्फ के साथ साथ ब्रेक भी दबाना पड़ेगा, वरना ये सेफ्टी के लिए रखा गया है बेसिकली ये मैकेनिज्म। मान लो तुमने बिना ब्रेक दबाए सेल्फ दबा दिया, गाड़ी आगे बढ़ गई, ठुक गई गाड़ी, है ना, एक्सीडेंट हो जाएगा। इसीलिए पहले ब्रेक दबाओ ताकि गाड़ी सेफ रहेगी, अब सेल्फ दबाओ, अब गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। सिर्फ सेल्फ दबाओगे तो गाड़ी स्टार्ट होगी क्या? नहीं। सिर्फ ब्रेक दबाओगे तो गाड़ी स्टार्ट होगी क्या? कहीं ऐसे ऐसी गाड़ी देखी है ब्रेक दबाया और स्टार्ट हो गई? ये क्या मतलब है? मतलब ऐसा तो कुछ नहीं होगा, दोनों चीजें एक साथ करनी होती हैं। तो पता है ये एक्चुअली एंड गेट का लॉजिक है। तुम बोलोगे सर ये गेट आपने कहां से लगा दिया इसमें? ये एंड गेट का लॉजिक है, मतलब तुम्हारे गाड़ी के स्टार्टिंग सिस्टम में भी एंड गेट लगा हुआ है। तो एंड गेट का लॉजिक है बस, वो logic gate कोई डिवाइस नहीं है, this is just a logic, बस एक लॉजिक है। तो लॉजिक यहाँ पे हमने क्या लगाया कि सिर्फ सेल्फ से काम नहीं चलेगा, सिर्फ ब्रेक से काम नहीं चलेगा, दोनों को हाई होना पड़ेगा, दोनों इनपुट्स को दबाना पड़ेगा, तभी आउटपुट आएगा। तो अगर आप एंड गेट की बात करेंगे, आपको कैसे पढ़ाया जाता है इसको देखो, एंड गेट को ऐसे पढ़ाया जाता है, ठीक है। एंड गेट में यहाँ पे दो इनपुट्स होते हैं बेटा, ये दोनों क्या है बच्चों, इनपुट्स हैं, ठीक, ये आपका आउटपुट है। तो एंड गेट में तभी हाई आउटपुट मिलेगा, तभी हाई आउटपुट मिलेगा जब दोनों इनपुट्स हाई होंगे। मैं यहां पे लिख देता हूं, ठीक है, you will get high output. आपको हाई आउटपुट कब मिलेगा? Only if both the inputs are high, both inputs are high. बेटा फील आ रही है? जैसे वही स्कूटी वाला एग्जांपल जो मैंने आपको दिया है ना, सिर्फ सेल्फ को हाई करने से कुछ नहीं होगा, सिर्फ ब्रेक को हाई करने से भी नहीं होगा, दोनों को हाई करना पड़ेगा। तो हो गया ना एक लॉजिक, देख रहे हो कितनी आसानी से मैंने तुम्हें समझा दिया एंड गेट, और वो भी एक एग्जाम्पल देके जो कि रियल लाइफ में आप देखते हैं, ठीक है।
अब ये दिखता कैसा है? अब अब ये मत सोचना कि एक डिवाइस है जो ऐसा दिखती है, नहीं, ये बस एक लॉजिक को अलग से बनाने का, ड्रॉ करने का तरीका है। क्योंकि देखो यार, जब ये सर्किट को डिजाइन करते हैं ना इंजीनियर्स, है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स, तो वहां पे लिख नहीं सकते कि यहाँ पे एंड गेट लगेगा, तो उन्होंने एक सिंबल बना लिया कि ऐसा सिंबल है तो हम समझ जाएंगे ये एंड गेट है। तो ये बस एक सिंबल है उसका, जैसे पीएन जंक्शन डायोड का होता था वैसा ये सिंबल है इसका, ठीक है। अब देखो बच्चों, यहाँ पे जरा लॉजिक देखते जाना। अगर दोनों जीरो हैं, दोनों जीरो का मतलब होता है दोनों लो हैं, जीरो मतलब लो, वन मतलब हाई, ठीक है। अगर दोनों जीरो हैं देखना तो भी आपको जीरो मिलेगा आउटपुट। देखो जीरो जीरो का जीरो मिलता है, एक दबाया तो भी जीरो मिल रहा है, एक है यहाँ तो भी जीरो मिल रहा है, दोनों जब आप दबाएंगे तभी आपको वन मिलेगा। ये मैं अच्छे से दिखा देता हूँ, डोंट वरी, तो बहुत फास्ट निकल गया, ठीक है। देखो मान लो दो इनपुट्स है ना बच्चों, हमने एक इनपुट को जीरो रखा, मतलब उसको ऑन नहीं किया, सेल्फ स्टार्ट नहीं दबाया, हमने ब्रेक भी नहीं दबाया, ब्रेक को भी जीरो रखा हुआ है, तो फाइनल आउटपुट क्या आया? जीरो। गाड़ी स्टार्ट थोड़ी ना हो जाएगी, जीरो का मतलब लो है, है ना। अच्छा दूसरे केस में मान लो आपने सेल्फ स्टार्ट को नहीं दबाया, उसको जीरो ही रखा है, सेल्फ स्टार्ट को नहीं दबा रहे आप, सिर्फ ब्रेक दबा रहे हैं, ब्रेक को आपने वन कर दिया, यानी कि ऐसे ब्रेक मार दिया, तो थोड़ी ना स्टार्ट हो जाएगी गाड़ी, अभी भी जीरो ही है, अभी भी जीरो ही है, देखो गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तीसरे केस में आपने सिर्फ सेल्फ स्टार्ट दबाया, ब्रेक नहीं दबाया, ब्रेक में अभी भी जीरो है, ब्रेक नहीं दबाया तो भी स्टार्ट नहीं होगी। लास्ट में आपने चौथे केस में सेल्फ स्टार्ट को भी वन किया, मतलब ऑन किया, ब्रेक को भी वन किया, मतलब उसको भी ऑन किया, वो भी दबाया, तब देखो ये गाड़ी स्टार्ट हो गई, ब्रुम, है ना, बढ़िया स्टार्ट हो गई आपकी फटफटिया। फील आया बेटा? फील आया है क्या? तो जल्दी से एक बार दिल बना दो। इससे आसान एक्सप्लेनेशन नहीं मिल सकता तुमको logic gate का। मैं तुम्हें रटा नहीं रहा हूँ चीज़ों को, मैं तुम्हें याद करने का एक तरीका भी सिखा रहा हूँ। कल को अगर तुम भूल जाओ कि एंड गेट में क्या होता है, तो कम से कम ये तो नहीं भूलोगे कि स्कूटी में क्या होता है, है ना। कम से कम तुम्हें ये तो याद रहेगा स्कूटी को स्टार्ट कैसे करते हैं। चाबी भरने के बाद सेल्फ भी दबाना होता है, ब्रेक भी मारना होता है, तभी स्टार्ट होता है वो। फील आई है? फटफटिया हमारी स्टार्ट हो गई क्या, है ना? चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो ये था बच्चों हमारा एंड गेट, बहुत बढ़िया। एक और चीज बताता हूं, इसमें एक लॉजिक होता है, बूलियन अलजेब्रा कहते हैं उसको। उसकी बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत तो नहीं है, बट मैं ये सिखा दूंगा कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं। अगर ये इनपुट ए है और ये वाला इनपुट बी है, अगर ये वाला इनपुट ए है, ये वाला इनपुट बी है, तो आउटपुट इसका लिखा जाता है बच्चों A dot B, A dot B इसका आउटपुट लिखा जाता है, ठीक है। डॉट, ठीक है, तो डॉट डॉट है बेसिकली, ऐसा समझ लो आप। वैसे एक गंदा सा लॉजिक दूं तो ऐसा भी समझ सकते हो कि zero into zero zero, zero into one zero zero, one into zero भी जीरो है तो वन इंटू वन वन है। वैसे ये डायरेक्ट ऐसे काम नहीं करता है कि सिंपल एरिथमेटिक कैलकुलेशंस चल रही हैं, बट याद करने के लिए आप ऐसा समझ सकते हो कि इसका आउटपुट होता है ए डॉट बी। सभी बच्चों को फील आ गई है क्या एंड गेट की, है ना? आदित्य कह रहा है मैं सर मैं तो रास्ते पे पहुंच गया, है ना, मैं तो रास्ते से जा रहा था, भेलपूरी खा रहा था, है ना? गिरिजा कह रही अब तक रटते थे, कोई बात नहीं, अब रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है बेटा। चलो एंड गेट सभी को क्लियर है क्या? एंड गेट क्लियर है क्या? एंड गेट में दोनों इनपुट्स हाई होने चाहिए। हाई आउटपुट तभी मिलेगा जब दोनों इनपुट्स हाई होंगे। ये देखो, जब दोनों इनपुट्स हाई हैं तभी हाई मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा, ठीक है। अब पढ़ाता हूं तुम्हें और गेट, राइट एवरीवन, और गेट पढ़ाता हूं। और में क्या होता है, और में क्या होता है, और में आपको हाई आउटपुट मिल जाएगा, और में you will get high output if any of the input is high, if any of the input is high. बात समझ में आ रही है बेटा? कोई भी एक इनपुट हाई कर दो, कोई भी एक इनपुट हाई कर दो, हाई आउटपुट मिल जाएगा। देखो ट्रुथ टेबल पहले समझ लेते हैं, फिर इसका एग्जाम्पल देखेंगे। कोई भी एक इनपुट अगर हाई है तो आउटपुट हाई होना है। पहले केस में देखो दोनों इनपुट को लो रखा गया है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, है ना। अरे दोनों ही जब जीरो हैं तो आउटपुट भी जीरो होगा, क्योंकि एक इनपुट का हाई होना जरूरी है आउटपुट के हाई होने के लिए। यही तो लॉजिक है यहाँ पे। इसमें देखो दूसरे केस में पहला वाला लो है बट दूसरा वाला हाई है, एक हाई हो गया, एक हाई हो गया तो आउटपुट हाई मिलेगा, वन आ गया आउटपुट, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे देखो एक हाई है एक लो है, आउटपुट वन ही मिलेगा, हाई मिलेगा। कम से कम एक का इनपुट हाई होना जरूरी है, कम से कम एक का। लास्ट वाले में आप देखेंगे तो दोनों ही हाई है, तो यहां ये मत लिख देना नमूनों कि ये वन और ये वन तो ये टू है, या फिर ये वन ये वन तो ये इलेवन। जीरो और वन के अलावा कुछ नहीं होता यहाँ पे, इलेवन भी नहीं होता, टू भी नहीं होता। इसका कहने का मतलब ये है कि अगर दोनों इनपुट्स हाई हैं तो आउटपुट भी हाई ही मिलेगा। बात समझ में आ रही है बेटा? इसका एग्जाम्पल किसी बच्चे ने लिखा है कार का एयर बैग, लगता है उसने मेरा पुराना सेशन देखा हुआ है logic gates का कहीं तो, है ना। देखो इसका एग्जाम्पल कार का एयर बैग है। मैं समझाता हूँ कार का एयर बैग कैसे काम करता है। तुम्हें पता है कार का एयर बैग क्या होता है? जब एक्सीडेंट हो जाए कहीं गलती से, है ना, गाड़ी कहीं टकरा जाए, तो स्टीयरिंग के पास से एक गुब्बारा निकल आता है, ऐसे एयर बैग बोलते हैं उसको। आपका सर उसमें जाके टकराएगा तो चोट नहीं लगती है, तो आपका सेफ्टी फीचर है वो, है ना। ऐसे गुब्बारा सा निकल के आ जाता है व्हाइट कलर का, देखा होगा तुमने शायद एयर बैग। इस एयर बैग को कौन बताता है कि अभी खुलना है, एक्सीडेंट हो गया? हम फोन करते हैं क्या कि अरे गाड़ी ठुक गई है ह्युंडई वालों या फिर जो भी कंपनी की गाड़ी है, थोड़ा एयर बैग खोल दो हमारा, तब तक तो बहुत लेट हो जाएगी, तब तक तो गए आप, है ना। उसको पता चल जाता है कि अभी खुलना है, गाड़ी में क्रैश हो गया, खुलना है। ये पता चलता है गाड़ी के सामने लगे हुए सेंसर्स से। सामने जो बम्पर होता है ना बेटा, वहां पे कुछ सेंसर्स लगे होते हैं। अब मान लो ऐसे चार सेंसर्स लगे हुए हैं, चार सेंसर छोड़ो, मैं तो दो का ही एग्जांपल दे देता हूँ, ठीक है, तुम वरना कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि दो इनपुट की बात कर रहे हैं ना। मान लो दो सेंसर्स ऐसे लगे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है बेटा। कितने सेंसर्स लगे हुए हैं बच्चों? दो सेंसर्स लगे हुए हैं।
अगर किसी भी तरफ से गाड़ी ठुके, मान लो लेफ्ट हैंड साइड से ठुक जाए या फिर राइट हैंड साइड से ठुक जाए, क्या एयरबैग को खुल जाना चाहिए? उसका काम क्या है? खुल जाओ, है ना। मान लो गाड़ी में कोलिजन इस तरफ से हुआ, इस तरफ से हुआ, तो सिर्फ इस सेंसर को पता चला कि कोलिजन हुआ है, तो इसने बोला वन। वन क्यों बोला? क्योंकि ये ऑन हो गया सेंसर, इसने बोला ऑन हो जाऊंगा मैं, वन हो गया। ये सेंसर कहता है अबे पागल है क्या, कहाँ हुआ है कोलिजन, मेरी तरफ तो सब कुछ सही है, इसकी तरफ तो जीरो चल रहा है अभी, ये कह रहा है मेरी तरफ तो कोलिजन हुआ ही नहीं है, मुझे तो किसी ने अभी तक दबाया ही नहीं है, कुछ कोलिजन नहीं हुआ, लेकिन मुझे एयरबैग तो चाहिए भाई, क्योंकि कोलिजन तो हुआ है ना। इस नमूने को नहीं पता है तो मैं क्या करूं, कोलिजन तो हुआ है, एयरबैग तो खुलना चाहिए। तो अगर एक भी इनपुट हाई बोले, एक भी इनपुट हाई, तो मेरे को आउटपुट हाई चाहिए भाई साहब, मेरे को एयरबैग खोलना है। खुल गया एयरबैग, देख रहे हो, और लॉजिक इसी को कहते हैं, ठीक है बेटा। अगली बार मान लो कोलिजन इस तरफ से हुआ, इस तरफ गाड़ी ठुक गई, इधर नहीं ठुकी, तो ये बोलेगा अरे मैं वन हो गया हूं, मेरी तरफ कोलिजन हो चुका है, मैं दब चुका हूं। ये बोलेगा पागल है क्या, कोई कोलिजन नहीं हुआ मेरी तरफ तो, मैं तो बिल्कुल सेफ हूं, सब बढ़िया है। तो ये बोलेगा जीरो, लेकिन तुम्हारा एयरबैग फिर भी खुल जाएगा अगर ये और गेट है तो। देखो एक ने बोला वन, दूसरे ने बोला जीरो, खुला एयरबैग। और सोचो अब गाड़ी बिल्कुल जाके सीधे ऐसे ठुक गई, दोनों तरफ कोलिजन हो गया सीधा, तो इसने भी बोला वन, इसने भी बोला वन, तो वन और वन तो भी खुलना ही चाहिए एयरबैग, उसका आउटपुट भी वन है। बात समझ में आ गई बेटा? फील आ गई क्या? फील आ गई क्या? हाँ, तो किसी भी सेंसर ने अगर बोल दिया कि कोलिजन हुआ है, यानी कि अगर एक भी इनपुट हाई हो गया तो आउटपुट हाई होना ही चाहिए, वरना तो दिक्कत हो जाएगी फिर। वरना तो बाकी सेंसर्स बोलेंगे अरे कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, मत खोलना एयरबैग। ऐसे थोड़ा ना, एक कोलिजन भी हुआ, कहीं से भी हुआ, किसी भी साइड से हुआ, खुलना चाहिए भाई साहब, तो खुला वो, ठीक है। बट हाँ, अगर दोनों ही बोलेंगे नहीं हुआ है, ये भी बोलेगा नहीं हुआ है, तो फिर एयरबैग क्यों खुलेगा, नहीं खुलेगा, तो फिर जीरो है वहां पे, है ना बच्चों। तो सिंपल सा लॉजिक है, if any of the input is high, if any of the input is high, कोई भी एक इनपुट अगर हाई हो गया तो हमें हाई आउटपुट मिल जाएगा, इसको हम और गेट कहते हैं, ठीक है बेटा, समझ में आ गई बात, है ना। चलिए बहुत बढ़िया। तो ये देख लो, ट्रुथ टेबल देख लो, इसको हम ट्रुथ टेबल बोलते हैं, ये हमें सच्चाई बताता है, ट्रुथ टेबल बोलते हैं इसको, ठीक है, ट्रुथ का टेबल है ये। <laughs> राइट एवरीवन, फील आ गई है, आगे बढ़े। चलिए, तो एक बार ट्रुथ टेबल और का देख लिया आपने, एक बार एंड का दोबारा देख लो। एंड में क्या लॉजिक था, दोनों ही हाई होने चाहिए तभी हाई आउटपुट मिलेगा, एक के हाई होने से काम नहीं चलेगा, दोनों ही हाई होने चाहिए। देखो यहाँ पे दोनों जब हाई हैं तभी हाई मिल रहा है, अदरवाइज नहीं मिल रहा, ठीक है ना बेटा। चलिए सच्चाई बताने वाला टेबल, नेक्स्ट गेट है हमारा नॉट गेट। नॉट गेट ये बड़ा नेगेटिव टाइप का गेट है, बड़ा नेगेटिव इंसान है। वो होता है ना, दो लोगों में मान लो छत्तीस का आंकड़ा है, एक कहता है चलो नॉर्थ की तरफ जाते हैं, तो दूसरा कहता है अच्छा तू नॉर्थ की तरफ जाना चाहता है, मैं साउथ की तरफ जाऊंगा। उल्टा उल्टा। कई बच्चे कई बार इनके लाइफ में फेज आता है, वो पेरेंट्स के साथ ऐसे ही हो जाते हैं। पेरेंट्स बोलते हैं बेटा पढ़ ले, तो बोलते हैं नहीं मैं खेलने जा रहा हूँ। पेरेंट्स बोलते हैं खेलने चला जा, तो पढ़ने बैठ जाएंगे कि ये अच्छा मौका है, घर वाले ने बोल दिया खेलने चला जा, अगर मैं अभी पढ़ने बैठ गया तो मैं अपनी रेपुटेशन अच्छी बना लूँगा, घर वाले सोचेंगे हम इसको खेलने भेजते हैं, ये बोलता है नहीं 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 मुझे तो अभी पढ़ना है, मुझे तो होमवर्क मिला है, मैं तो पढ़ाई करूँगा, है ना। तो ये लॉजिक लगाते हो तुम, ऑपोजिट, उल्टा। उल्टा का क्या मतलब है? देखो सबसे पहले तो यहाँ पे एक इनपुट और एक आउटपुट होता है बेटा, एक इनपुट एक आउटपुट। अगर तुम इनपुट दोगे जीरो, इनपुट अगर दोगे जीरो तो आउटपुट आएगा वन, उल्टा। इनपुट दोगे जीरो तो आउटपुट आएगा वन, और तुम अगर इनपुट दोगे वन तो आउटपुट आएगा जीरो, बिल्कुल तुम्हारी तरह, है ना। बेटा पढ़ाई कर ले, नहीं मैं खेलने जा रहा हूँ। बेटा खेल ले, नहीं मैं पढ़ने जा रहा हूँ, है ना, बिल्कुल ऐसा लॉजिक। इसका किसी के पास एग्जाम्पल है क्या? इसका कोई रियल लाइफ एग्जाम्पल है क्या इस वाले के अलावा, है ना? आपकी लाइफ से रिलेटेड एग्जाम्पल तो मैंने दे दिया, इसके अलावा कोई और एग्जाम्पल है? मैं देता हूँ एक और एग्जाम्पल। तुमने देखा होगा तुम्हारी स्ट्रीट लाइट में, मतलब आजकल जो एडवांस्ड स्ट्रीट लाइट लगती है ना, वो सोलर पावर से कंट्रोल्ड होती हैं और उनको किसी को ऑन नहीं करना पड़ता, वो शाम होते ही अपने आप ऑन हो जाती है। देखा है? जैसे ही अंधेरा हुआ वो लाइट्स अपने आप ऑन हो जाती है। उसमें एलडीआर लगा होता है, लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर लगा होता है उसमें। उसमें क्या होता है, देखो जैसे मान लो सूरज अंकल हैं दिन में, ठीक है, ये सूरज अंकल हैं, बढ़िया रोशनी फैला रहे हैं, तो एलडीआर पे लाइट गिर रही है, है ना, लाइट वहां पे आ रही है, तो इसमें जो इनपुट आ रहा है वो वन है, लाइट आ रही है मतलब इनपुट आ रहा है, तो इनपुट वन है। लेकिन इस टाइम पे ये स्ट्रीट लाइट को जलने नहीं देगा, ये स्ट्रीट लाइट को बंद करके रखेगा, मतलब स्ट्रीट लाइट अभी ऑफ है। बात समझ रहे हो? यानी कि इनपुट तो आया, सनलाइट से इनपुट आई उसके पास, आउटपुट वो जीरो करके रखेगा जब तक इनपुट आ रही है, तो इनपुट हाई आउटपुट जीरो, समझ रहे हो? लेकिन जैसे ही अंधेरा होगा, जैसे ही अंधेरा हो जाएगा, सनलाइट आना बंद, सनलाइट आना बंद, यानी कि इनपुट जीरो हो गया, इनपुट नहीं आ रहा, अब ये आउटपुट को वन कर देगा और ये लाइट जलने लग जाएगी, क्योंकि बैटरी में स्टोर करके रखा है एनर्जी, है ना, तो बढ़िया बैटरी जलने लग जाएगी। बात समझ में आ गई बेटा? रसभरी के पापा, किसको फ्लाइंग बीस्ट याद आ रहा है भाई यहाँ पे? क्या करूँ मैं इसका, रसभरी के पापा का? पढ़ाई कर लो नमूनों। बात समझ में आई है क्या? जीरो का वन, वन का जीरो, ये हो जाता है, ठीक है बेटा। कई बार वेदर खराब हुआ तो वो लाइट दिन में भी जल जाते हैं, आप देखना ऐसा होता है। कई बार अगर बहुत ज़्यादा डार्क वेदर हुआ ना तो वो दिन में भी जल जाती है लाइट, उसको लगता है रात हो गई, जलना पड़ेगा, है ना, क्योंकि वो तो लॉजिक पे बेस्ड है, उसके पास इमोशंस थोड़ी ना कि समझ जाए अच्छा अभी तो दोपहर के तीन बजे हैं, अभी कैसे शाम हो सकती है, मैं नहीं जल रहा, ऐसा लॉजिक नहीं उसके पास। उसके पास इतना लॉजिक है कि अगर सनलाइट आई तो वो नहीं जलेगा, सनलाइट नहीं आई तो वो जल जाएगा, उल्टा काम करेगा, ठीक है।
हाँ जी, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं बेटा, बहुत बढ़िया बच्चों, आगे बढ़ जाते हैं। तो ये नॉट गेट हो गया, और गेट हो गया, एंड गेट हो गया, ठीक है। चलो इसका जो Boolean अलजेब्रा है, अच्छा मैंने शायद तुम्हें और का नहीं बताया क्या Boolean अलजेब्रा? और में बच्चों ए प्लस बी होता है, ठीक है, और में ए प्लस बी होता है, ऐड हो जाता है वहां पे। देखो जैसे zero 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 plus one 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 plus zero one, लेकिन वन और वन टू नहीं होता, यहाँ पे वन ही रहता है, है ना, इसीलिए Boolean अलजेब्रा ऐसे नॉर्मल अलजेब्रा की तरह काम नहीं करता, बट हाँ ए प्लस बी होगा यहाँ पे। एंड में क्या था, ए डॉट बी, है ना, तो याद रखना बच्चों ये सब काम आएगा। एंड में क्या था, ए डॉट बी, और में क्या था बच्चों, ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी था। अगर आप बात करते हैं नॉट गेट की, तो नॉट गेट में जो आउटपुट होता है ना बच्चों, मान लो हमारा जो इनपुट है वो ए है, इनपुट क्या है बच्चों, ए है, तो आउटपुट हो जाता है ए बार, ए इनवर्स कह लो आप, या फिर ए बार कह लो। ये जो ऊपर डंडा ऐसे रखा हुआ है, ऊपर हमने जो डंडा लगाया है वो बताता है इन्वर्टेड आउटपुट। इन्वर्ट करने का मतलब बार, ठीक है। तो अगर यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे वन मिलेगा, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे जीरो मिलेगा। इसका काम बस इतना है कि उल्टा कर दो आउटपुट को, ठीक है, ठीक है, ठीक है, है ना बेटा। सर आपने अभी क्या नाम लिया, एल डी आर, हाँ बेटा लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर, ठीक है, वही लगता है जहां जहां पे सोलर लाइट को सेंस करके फिर आउटपुट देना होता है। ओके चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े बच्चों, है ना, थोड़े दिल विल बना दो यार, आखिरी सेशन है आज का, है ना, बहुत मजा आएगा। चलिए नेक्स्ट है बच्चों नॉर गेट। देखो बेसिक गेट्स तो सिर्फ तीन टाइप के हैं, कौन कौन से सर? बेसिक गेट अपना एंड है, फिर और है, है ना, और लिख लो, डबल आर कैपिटल आर लिख लो, और फिर लास्ट में आपका नॉट है। लेकिन इनके कॉम्बिनेशन से भी कुछ और गेट्स बनते हैं जिनको एक्चुअली यूनिवर्सल गेट भी बोला जाता है, क्योंकि इन गेट से आप इनको वापस रियलाइज कर सकते हो। नॉर से आप फिर से और बना सकते हो, एंड बना सकते हो, नॉट बना सकते हो। मैं आपको ये बता रहा हूं कि कैसे आपको नॉर बनाना है। सबसे पहले नॉर में ध्यान से देखो, क्या आपको और के साथ एक एन दिखाई दे रहा है, है ना, और के साथ एक एन दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब क्या होता है पता है, और में नेगेटिविटी लगी हुई है, और के साथ नेगेटिविटी जुड़ी हुई है। कौन सा गेट नेगेटिविटी क्रिएट करता है, कौन सा गेट नेगेटिविटी क्रिएट करता है, उल्टा कर देता है आउटपुट को, नॉट गेट. तो नॉर बनाने के लिए करना क्या है पता है, सिंपल, नॉर बनाने के लिए और गेट उठाओ, उसमें एक नॉट गेट लगा दो, तो और का आउटपुट इन्वर्ट कर दो, ऐसा कहने की कोशिश कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो सिंपल है, और के साथ नॉट लगा दो, नॉट नेगेटिविटी क्रिएट करता है, बस। इसी नॉट का एन यहां पे आ चुका है और वही वही क्या बन गया बच्चों, नॉर बन गया। फील तो आ रही है ना, कोई परेशानी तो नहीं है ना। अब ऐसे ही आगे आप देखेंगे नैंड गेट भी होता है, एन ए एन डी, उसमें क्या करेंगे आप, एन ए एन डी में एंड के साथ नॉट लगा देंगे। अरे सिंपल तो है बेटा, एंड के साथ नॉट लगा देंगे तो एन ए एन डी बन जाएगा, नैंड गेट बन जाएगा, ठीक है। आओ जरा समझते हैं नॉर गेट क्या होता है, कैसे इसका आउटपुट आता है। देखो सबसे पहले तो सिंबल देख लो, अगर आप और का सिंबल देखेंगे, एक बार दिखाता हूं, ठीक है, और का सिंबल देखो एक बार, ये और का सिंबल है, ठीक है, यहाँ से ऐसे है, फिर यहाँ से ऐसे है, यहाँ से ऐसे, ये और का सिंबल है। देख लो बेटा एक बार और का सिंबल देख लिया सभी ने, है ना। एंड का भी दिखा देता हूं एक बार। एंड में ये फ्लैट हो जाता है, इधर फ्लैट और इधर ऐसा, ये एंड होता है, इधर दो इनपुट्स, इधर एक आउटपुट, ठीक है बेटा। ये एंड है, ये और है। अगर मैं और में यहां पे एक टिंगू लगा दूं ऐसे, ये देखो टिंग, दिख रहा है टिंगू, ये टिंगू अगर आपने लगा दिया तो इसको हम नॉर बोलते हैं। और ये टिंगू जो है ये बता रहा है कि नॉट भी इधर कनेक्टेड है। इसमें टिंगू है क्या? नहीं है, इसमें कोई टिंगू नहीं है, तो ये सिर्फ और है, ये सिर्फ और है। और के साथ अगर ये टिंगू लगा दिया तो ये नॉर बन जाता है। टिंगू क्या रिप्रेजेंट करता है? नॉट को रिप्रेजेंट करता है वो। क्यों क्यों टिंगू नॉट को क्यों रिप्रेजेंट करता है? क्योंकि देखो नॉट में ये लगा होता है सामने, वो जोकर की जैसे नाक होती है ना, ये नॉट की भी ऐसी नाक होती है क्या ना, ऐसा नाक लेके घूमता है आगे। तो वही नाक हमने यहाँ से उठा के और के आगे लगा दी है, देखो और के आगे लगा दी है, तो ये बता रहा है कि यहाँ पे नॉट भी है, ये नाक वहीं से आई है। ये टुंगू वाली नाक कहाँ से आती है? नॉट की है वो, है ना। देख लो देख लो देख लो, नॉट के पास नाक है क्या? हाँ, ये देखो वही नाक वहां पे दिखाई दे रही है। फील आ रही है बेटा, है ना। चलिए कल छह बजे से क्या होगा? कल छह बजे ही ये रिवील होगा कि छह बजे से अब क्या होगा, क्योंकि कल मैं आपको नेक्स्ट प्लान बताने वाला हूं। कल की छह बजे की क्लास मिस मत कर देना, ठीक है। जबरदस्त प्लान बता रहा हूं कैसे रिवाइज करने वाले हैं हम, सब बताऊंगा क्या करने वाले हैं। बेटा समझ में आ गया? सिंबल तो समझ में आ गया ना, कुछ नहीं है। और के साथ नॉट लगाया है, उसको डायरेक्टली ऐसा लिख सकते हैं। अब इसका जरा ट्रुथ टेबल देखना। और का आउटपुट क्या होता था? ए प्लस बी होता था क्या बच्चों? और का आउटपुट, अरे होता था क्या बेटा ए प्लस बी? बिल्कुल होता था। तो नॉर का आउटपुट क्या होगा पता है? ए प्लस बी का बार हो जाएगा। ये देखो सही तो है। जो आउटपुट आएगा और का, या और का जो आउटपुट आया उसको इन्वर्ट कर देगा हमारा नॉट गेट, तो इसीलिए उसके ऊपर एक बार लग जाएगा। दैट्स इट. फील आई ना? फील आई ना? बिल्कुल फील आनी चाहिए बेटा। ए प्लस बी और का आउटपुट होता है, उसमें नॉट गेट लगा दो, नॉट गेट उसको इन्वर्ट कर देगा, इन्वर्ट करते ही यहाँ पे एक बार दिखाना है, दैट्स इट. ठीक है, हाँ जी। अब एक बार ट्रुथ टेबल देख लें क्या इसका। देखना ट्रुथ टेबल बहुत आसान लगेगा, बहुत आसान लगेगा। मैं तुम्हें ना एक सिंपल सा आइडिया देता हूं। ट्रुथ टेबल तुम हमेशा और का याद करो, नॉर का करो ही मत। इतना रटोगे तो दिमाग पूरा भर जाएगा, सब गायब हो जाएगा। और का याद करना तो आसान है। और का लॉजिक क्या होता है? कोई भी एक अगर हाई हुआ तो आउटपुट हाई मिलेगा। तो देखो और का ट्रुथ टेबल एक बार देख लो, दोनों लो हैं तो लो, कोई भी एक हाई है, कोई भी एक वन है तो वन, कोई भी एक वन है तो वन, दोनों वन है तो भी वन। ये और का ट्रुथ टेबल है। अब जो और का ट्रुथ टेबल आया है उसी को इन्वर्ट कर दो, क्योंकि नॉट गेट लगाया गया है ना और के बाद, तो और का जो भी आउटपुट आया वो इन्वर्ट हो जाएगा नॉट की वजह से। तो जीरो का वन, वन का जीरो, वन का जीरो, वन का जीरो, खत्म। कितना आसान तो है बताओ। नॉर का ट्रुथ टेबल रटने की जरूरत है क्या? बिल्कुल भी नहीं। और का ट्रुथ टेबल आपको याद होता है, उसको इन्वर्ट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा, ठीक है बेटा, है ना। चलिए, कुछ लोग बोल रहे हैं मैंने कंप्यूटर में पढ़ा है। हाँ कंप्यूटर में है ना, ये बिल्कुल है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, नैंड गेट। अब देखना बहुत आसानी से हो जाएगा। नैंड गेट का मतलब एंड के साथ नॉट, एंड के साथ नॉट। ये अपना एंड होता है, ये अपना नॉट होता है। नॉट की नाक यानी कि उसका टिंगू अगर एंड के साथ लगा दिया जाए तो जाहिर सी बात है ये नैंड गेट है, क्योंकि टिंगू यानी कि उसकी नाक ये रिप्रेजेंट कर रही है कि यहाँ पे नॉट गेट एडेड है। तो हो गया ना, ये देखो नैंड गेट है। यानी कि अगर मैं ऐसे बनाऊं सिर्फ, अगर मैं सिर्फ ऐसे बनाऊं तो तुम बोलोगे ये एंड है, ये एंड है। लेकिन अगर मैं इसी में एक नाक लगा दूं, यहाँ पे टिंगू लगा दूं ऐसे, तो तुम बोलोगे ये नैंड है। समझ में आ रही है बात बेटा? ये एंड है और ये नैंड है। आहा हा, बहुत बढ़िया है ना, नंद गोपाल हमारा ये, ठीक है, यशोदा का नंद लाला है ये हमारा। अरे फील आ गई बेटा। अब इसका ट्रुथ टेबल देखते हैं, ठीक है। Truth table again I will say the same thing कि आप एंड का याद रखो, नैंड में उसका उल्टा कर दो, सिंपल है। एंड का याद रखो, नैंड में उसका उल्टा कर दो। बताओ एंड में कैसे बनेगा ट्रुथ टेबल? मान लो यहाँ पे मैं एंड का आउटपुट लिखना चाहता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एंड का आउटपुट, देखो क्या बनेगा। अगर दोनों ही लो हैं तो आउटपुट भी लो आएगा। एंड है ना ये, एंड के लिए दोनों इनपुट्स हाई चाहिए होते हैं तभी हाई आउटपुट मिलता है। तो यहाँ पे भी हमें लो मिलेगा क्या, है ना, सिर्फ एक हाई है, दोनों हाई नहीं है। सिर्फ सेल्फ स्टार्ट दबाया, ब्रेक नहीं दबाया तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, तो जीरो। यहाँ पे भी देखो वन और जीरो, जीरो। ये जब दोनों के दोनों हाई हो गए, ब्रेक भी दबा दिया, ब्रेक भी दबा दिया, सेल्फ स्टार्ट भी दबा दिया, तो ये स्टार्ट हो जाएगा वन, है ना बच्चों। अब बस इसका इन्वर्ट कर दो तो जीरो का वन, ये नैंड का आउटपुट हो गया, जीरो का वन, जीरो का वन, वन का जीरो, खत्म। कितना आसान तो है, कितना आसान तो है बेटा। हाँ, जोकर की नाक लगानी है, एंड में लगाओगे। यहाँ पे एक मिस्टेक दिख रहा है मुझे, बताता हूँ क्या है। ये नैंड गेट है, है ना, ऊपर नॉर लिखा हुआ है, ये नैंड गेट है। प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया बेटा, प्लीज परेशान मत होना। डायग्राम भी गलत है, डायग्राम ये वाला बनेगा, परेशान मत होना, ठीक है, डायग्राम ये वाला बनेगा।
ठीक है बच्चा, तो ये किसका ट्रुथ टेबल बनाया मैंने, नैंड का। कंफ्यूज तो नहीं हो रहा है ना बिल्कुल भी? चेक कर लो, कंफ्यूज हो रहे हो तो चेक कर लो, कर लो चेक, क्या होता है। ये ट्रुथ टेबल देखो एंड का है, एंड को इन्वर्ट किया है, नैंड का बन गया। ठीक है, आसान लग रहा है, आसान लग रहा है बेटा, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, हाँ ये ए डॉट बी हो जाएगा और ए डॉट बी का एक्चुअली बार हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एंड में ए बी होता है तो नैंड में बार भी लगाना पड़ेगा, क्योंकि उसका इन्वर्ट हुआ है, है ना। चाहो तो यहाँ पे भी ट्रुथ टेबल के पास भी आप आउटपुट का ये लिख सकते हो, जैसे एंड के केस में आउटपुट हो जाएगा बच्चों ए डॉट बी और नैंड के केस में हो जाएगा ए डॉट बी के ऊपर ऐसे बार, है ना। ठीक है, ठीक है, ठीक है, सही है, सही है, सही है, सही है बेटा, है ना। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। हाँ अब कुछ क्वेश्चंस ट्राई करते हैं। ठीक है, पहचानो कौन सा गेट है, पहचानो कौन सा गेट है। देखो examiner was falling short of the options, that is why he has written X और एक्सक्लूसिव और। हालांकि ये सिलेबस में नहीं है, सिलेबस एक बार उठा के देख लेना आप NEET का, एक्स और जोर ये सब कुछ नहीं है सिलेबस में। ठीक है, ये सिर्फ वो उसको ऑप्शंस कम पड़ रहे थे तो उसने डाल दिया यहाँ पे, अदरवाइज ये नहीं है। ठीक है बेटा, चलो बताओ कौन सा ऑप्शन होगा। तो एक ऑप्शन तो नहीं होगा, ये तो पता चल गया, ये तो सिलेबस में नहीं है तो पूछ भी नहीं सकते हमसे, है ना, वो तो बस ऑप्शन बनाने के लिए था। अक्षत कह रहा है सी, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे बी कह रहे हैं। Okay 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 okay, B A, थोड़ी तो डेमोक्रेसी दिख रही है बट ज़्यादातर बच्चे बी वाले ही हैं, है ना। हालांकि थोड़ी सी डेमोक्रेसी तो है हमारे क्लास में। देखो बेटा, यहाँ पे कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा भावुक हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा भावुक हो जाते हैं और वो इस डायरेक्शन में चल के आंसर निकालने की कोशिश करते हैं और देखते ही उनको पता चलता है ओ भाई साहब तीन तीन इनपुट, सर ने दो इनपुट वाला गेट पढ़ाया और हमें तीन इनपुट वाला गेट दे दिया। माय गॉड, कैसे सर हैं हमारे, जीरो जीरो वन, अब इसका मैं क्या करूं, मुझे समझ ही नहीं आ रहा। ऐसा सोचते हैं बच्चे। बेटा हमेशा इसी डायरेक्शन में टेबल गिवन हो ऐसा जरूरी नहीं है, आपको इस बार इस डायरेक्शन में टेबल गिवन है। ए इनपुट नंबर वन है, बी इनपुट नंबर टू है और ये जो एक्स है ना ये आपका आउटपुट है। तो आपको इस डायरेक्शन में चेक करना है, ऐसे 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 और ऐसे। दिखावे पे ना जाओ, अपनी अकल लगाओ, ठीक है। तुम अलग ही परेशान चल रहे हो लाइफ से, तीन तीन इनपुट दे दिया, कैसे सॉल्व होगा ये, दो ही इनपुट है, ऐसे देखना है, ठीक है बेटा। बात समझ में आई ना सभी को? अब देखते जाओ, ठीक है। जीरो जीरो क्या मिलेगा, जीरो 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 मिल रहा है, अच्छा तो ये तो कुछ भी हो सकता है, मुझे नहीं पता क्या है फिलहाल। जीरो वन का वन, यानी कि एक इनपुट हाई है तो मुझे आउटपुट हाई मिला, एक इनपुट हाई है तो मुझे आउटपुट हाई मिला। कौन सा गेट हो सकता है ये? और हो सकता है। वन जीरो का वन, एक इनपुट हाई है तो आउटपुट हाई, ये भी तो और ही है, तो ये भी तो और ही होगा, मतलब एक ही गेट तो होगा, ये सारे एक ही गेट का तो है। तो यही एक चीज सेटिस्फाई करती है। और फिर एक बच्चे ने मुझसे सवाल पूछा, सर आपने मुझे क्या समझा है, आप गलत पढ़ा रहे हो सर, जीरो वन का वन तो नैंड में भी होता है। उसने ऐसा बोला, सर जीरो वन का वन तो नैंड में भी होता है। मैंने बोला अच्छा, हाँ बच्चा तो सही कह रहा है। फिर बोलता सर इतना ही नहीं, रुको अभी और, वन जीरो का वन भी नैंड में होता है सर, और फिर से ये जीरो वन का वन है जो नैंड में होता है। मैंने बोला ठीक है जरा चेक करते हैं नैंड में ऐसा सच में होता है क्या, या बच्चा कहीं हमें बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा। हमने देखा जीरो वन का वन, हाँ, वन जीरो का वन, जीरो वन का वन, सही है। मैंने बोला ओ हमने गलती कर दी क्या, बट फिर मैंने देखा कि जीरो जीरो का जीरो भी तो हुआ है नमूने, जीरो जीरो का जीरो तो और में ही होता है, एंड में तो मतलब नैंड में तो जीरो जीरो का वन हो जाता है। तब जाके बच्चा माना कि हाँ सर ठीक है, आपका आंसर ही ठीक है सर, तब माना वो जाके, वरना मान ही नहीं रहा था। बेटा समझ में आया? तुम्हें ये डाउट आना चाहिए था, तुम्हें नहीं आया तो मैंने स्टोरी करी क्रिएट करके वो डाउट क्रिएट कर दिया और आंसर भी कर दिया। ये मत सोचने लग जाना कि सर ये तो नैंड में भी हमने यही पढ़ा है कि जीरो वन का वन, वन जीरो का वन, जीरो वन का वन, लेकिन नैंड में जीरो जीरो का जीरो थोड़ी ना होता है नमूनो, जीरो जीरो का भी वन ही हो जाता है, है ना। हमने तो सर सोचा ही नहीं था, आप ही खुद ही डाउट क्रिएट करते हो, खुद ही क्लियर कर देते हो। हम तो बहुत साफ दिल के लोग हैं, हमें तो डाउट्स आते ही नहीं है sir. No doubts no problem in life. बढ़िया अपनी गाड़ी स्मूथ चलती है सर। आपको डाउट आता है तो आप ही खुद बता दिया करो, खुद ही क्लियर भी कर दिया करो, है ना नमूनो, है ना बेटा। <laughs> चलो एनीवेज, अब कोई मुझे बता सकता है अगर मैं इस ट्रुथ टेबल को थोड़ा सा चेंज कर दूं, जीरो जीरो वन कर दूं यहाँ पे, यहाँ पे जीरो वन वन कर दूं, यहाँ पे वन जीरो का वन कर दूं, यहाँ पे जीरो वन का वन कर दूं, ये अपनी आउटपुट है। अब बताओ कि कौन सा गेट है, अब बताओ कि कौन सा गेट है। अब ये और नहीं है, अब ये नैंड हो चुका है, देख लो, अब ये और नहीं है बेटा, अब ये नैंड हो चुका है। तो आंखें और कान अच्छे से खोल के ही आंसर किया करो, ठीक है। देख रहे हो जीरो जीरो का मैंने वन लिख दिया, जैसे ही मैंने वन लिख दिया वो नैंड गेट हो गया। सिर्फ एक चीज बदलने से पूरा गेट चेंज हो चुका है, लॉजिक चेंज हो गया क्योंकि, है ना, है ना, है ना, है ना। हाँ चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलो, for the given combination of gates the logic states of input A B C are as follows. देखो ये कहते हैं कि हमारा ए भी लड्डू है, हमारा बी भी लड्डू ही है और हमारा सी भी लड्डू ही है, तो बताओ आउटपुट कितना आएगा। समझ रहे हो बेटा, ए भी जीरो है, बी भी जीरो है, सी भी जीरो है, उसका आउटपुट बताओ। फिर पूछते हैं कि बाद में अगर ए और बी को वन कर दें, सी को जीरो, उसको बाद में करेंगे, पहले पहला वाला कर लेते हैं, ठीक है। देखो बेटा मैं सॉल्व करा देता हूं क्योंकि समय की थोड़ी सी कमी है। ये कौन सा गेट है एटलीस्ट बताओ मुझे प्लीज, मुझे जानना है ये कौन सा गेट है, मुझे जानना है। ये और गेट है, और गेट है बेटा, ये साइन सिंबल पहचानना सीख लो, ये और गेट है। इसमें जोकर की नाक नहीं लग रही है, टिंगू नहीं लगा है। अगर टिंगू लगा होता तो ये नॉर बन जाता, बट अभी ये और है। और में अगर दोनों इनपुट्स लो होंगे, दोनों इनपुट्स लो होंगे तो आउटपुट भी तो लो ही आएगा ना। एयर बैग वाला लॉजिक, दोनों सेंसर कहते हैं नहीं ठुकी है कार, नहीं ठुकी है कार, हाँ तो ठीक है एयर बैग भी नहीं खुलेगा, जीरो है। अच्छा जी, ये भी जीरो दिया हुआ है क्या हमें, सी भी जीरो दिया हुआ है, ये सी ऐसे डर आगे चल के यहाँ पे आ गया जीरो, ये जीरो का तो जीरो ही रहेगा, बीच में थोड़ा ना कुछ भी है तो जीरो जीरो ही रहेगा। अच्छा अब ये कौन सा गेट है बेटा, ये कौन सा गेट है बच्चों, ये नैंड गेट है। देखो इसमें एंड के आगे जोकर की नाक लगी हुई है, टिंगू लगा हुआ है, ये नैंड गेट है बेटा। तो अगर ये नैंड गेट है तो नैंड गेट में क्या लॉजिक आएगा? हमारे नंदलाल की स्पेलिंग गलत हो गई, सॉरी। बताओ आंसर क्या आएगा नमूनो, कम ऑन। हम्म, कोई आंसर नहीं बता रहा, सब सब बच्चे ना सेफ खेलते हैं, आंसर नहीं बताएंगे। नैंड है सर, नैंड है, पता है मुझे भी नैंड है, आंसर पूछ रहा हूं ना तुमसे, कम ऑन। चलो देखो मैं ही बता देता हूं, सुनो ध्यान से। यहां पे भी जीरो है, यहां पे भी जीरो है। अगर ये एंड गेट होता तो आउटपुट जीरो आता, मानते हो क्या मेरी बात? क्योंकि दोनों इनपुट्स लो हैं, ना तो आपने स्कूटी का ब्रेक दबाया है, ना ही आपने उसका सेल्फ स्टार्ट दबाया है, तो गाड़ी भी स्टार्ट नहीं होगी। तो जीरो जीरो यानी कि आउटपुट जीरो मिलता, लेकिन ये तो नैंड है, उल्टा हो जाएगा तो जीरो जीरो का वन मिल जाएगा। ओके, इतनी मेहनत करवाते हो ना तुम लोग कसम से। तो देखो बेटा, पहले वाले केस में इन सभी इनपुट्स के बाद आउटपुट आया है वन। कितने बच्चों का आउटपुट वन आ गया था? अब सब बोलेंगे हाँ सर आ गया था, आ गया था, है ना। चलो चलो कमन कमन कमन, अब दूसरे वाले का तुम करो। दूसरे वाले में देखो क्या क्या है, ए और बी वन है, ए और बी वन है और सी जीरो है। फटाफट करते हैं, आ जाओ, फटाफट करते हैं बच्चों, आ जाओ। ए का वन हो गया, बी का भी वन हो गया और सी का हो गया जीरो। चलो कमान, कौन सा गेट? और गेट। ये भी हाई, ये भी हाई, तो और गेट का आउटपुट भी हाई ही मिलेगा। दोनों हाई है तो आउटपुट भी हाई मिलेगा, तो ये भी वन हो गया। बहुत बढ़िया सर, ठीक है सर। ये जीरो है तो ये जीरो का जीरो ही रहेगा, अरे यहाँ कुछ भी नहीं है तो जीरो का जीरो ही रहेगा, है ना बेटा। अब देखना ध्यान से, ये वन है, ये जीरो है, सिर्फ एक इनपुट हाई है, सिर्फ एक इनपुट हाई है, तो एंड आपको जीरो आउटपुट देगा। एंड बोलेगा कि भाई साहब या तो आपने सिर्फ ब्रेक मारा है या तो सिर्फ सेल्फ स्टार्ट मारा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो वन जीरो का आपको जीरो ही मिलने वाला था, लेकिन ये तो नैंड है, उसका उल्टा मिलेगा, यानी कि वन मिल जाएगा। आंसर है डी। कमन बेटा, अगर बात समझ में आ गई है तो सब लोग एक बार दिल बना देंगे चैट बॉक्स में। तुम मुझे दिल दो, मैं तुम्हें फील दूंगा। और सेशन अगर तुम लाइक नहीं करोगे तो तुम्हें पता ही है, इसके ऊपर कपड़ा सील दूंगा, कुछ नहीं दिखाई देगा। फटाफट लाइक कर दो, कमॉन।
कोई डाउट तो नहीं रह गया मेरे प्यारे मासूम नमूनों को, है ना? ओके ओके, गुर्जर जी कह रहे हैं मैंने सबसे पहले आंसर किया, गुड जॉब बेटा, गुड जॉब। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन होगा शायद ये वाला, ये वाला शायद हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा और फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, खत्म करते हैं सेशन को, ठीक है। आ जाओ। The output F will be, यहां पे कुछ logic gates गिवन है, ठीक है, यहाँ पे कुछ logic gates गिवन है। ये कौन सा गेट है? मुझे तो ये और सा दिखाई दे रहा है, ये भी मुझे और सा ही दिखाई दे रहा है, और ये मुझे एन ए एन डी दिखाई दे रहा है, नैंड गेट दिखाई दे रहा है, ठीक है, हमारे यशोदा का नंदलाला। आपसे क्या पूछा गया है बच्चों कि आउटपुट क्या होगा एफ का, यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा। और सबसे अच्छी बात, सबसे अच्छी बात, यहाँ पे आंसर जीरो और वन के फॉर्म में नहीं है। आंसर जीरो और वन के फॉर्म में नहीं है, आंसर है डब्ल्यू एक्स और वाई के फॉर्म में, ठीक है। तो थोड़ा सा तुम्हें बूलियन अलजेब्रा लगाना पड़ेगा। अब जो बच्चे थोड़ा, है ना, आप कह सकते हो कंप्यूटर साइंस पढ़ के आए हुए हैं, जिनका कंप्यूटर भी एडिशनल सब्जेक्ट होता है, उनके लिए तो बहुत आसान है, लेकिन जिनका कंप्यूटर एडिशनल नहीं है उनके लिए मैं आपको आसान करके देता हूँ, ठीक है। कुछ कुछ ऑपरेशंस होते हैं जो आपको याद रखने होंगे। ऑपरेशंस मैं आपको रटवाऊंगा नहीं, ऑपरेशंस का लॉजिक बताऊंगा, क्योंकि हम लॉजिक गेट पढ़ रहे हैं और यहाँ पे बिना लॉजिक के तो कुछ भी नहीं होता। फिर भी एक बार आप लोग आंसर दे दो, कम ऑन बेटा, एक बार जल्दी से आंसर दे दो, कम ऑन। और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर नहीं किया अभी तक तो। ओ मैंने नैंड लिख दिया क्या? Sorry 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 sorry, my bad my bad. वो मैं चेक कर रहा था, तुम्हें चेक कर रहा था तुम पकड़ पाते हो कि नहीं। एंड है वो, सही बात है, उसमें टिंगू नहीं लग रखा ना, उसमें जोकर की नाक नहीं है, सही बात है, ठीक है, तो वो एंड है। कम ऑन अब आंसर दो। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, प्रिंटिंग मिस्टेक थी वो। हाँ बेटा, हाँ वो एंड होगा, एंड कर दिया उसको, है ना राज। चलो चलो चलो, लास्ट क्वेश्चन है, फटाफट खत्म करते हैं। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे ए आंसर दे रहे हैं, बहुत सारे बच्चे दे रहे हैं answer A. Riya is also saying Gaurav sir A है, चेक करें क्या ए है या नहीं। हाँ, W X Y, W plus X Y is the correct answer. तो बेटा ए तो नहीं है करेक्ट आंसर, सी है, है ना। डब्ल्यू प्लस एक्स वाई यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर है। अब आपसे एक सिंपल सी रिक्वेस्ट है, अगले पाँच मिनट के लिए जो मैं पढ़ाने वाला हूँ जरा ध्यान से सुन लेना, ठीक है, बहुत मजा आएगा, एक बार सीख लोगे हमेशा काम आएगा, ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया। यहाँ पे ना कुछ कुछ ऑपरेशंस होते हैं जो आपको पता होना चाहिए, जो जनरली आपको यूज में आने को मतलब देखने को मिलेंगे।
बच्चों ये एंड का लॉजिक है, थोड़ा ध्यान देना, बहुत काम आएगा, ठीक है। थोड़ा ध्यान दो, बस पाँच मिनट की बात है। ये देखो, ये एंड का लॉजिक सभी को दिखाई दे रहा है क्या बच्चों? दिखाई दे रहा होगा बिल्कुल, है ना। आप देखो, अगर यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे अगर ज़ीरो है और यहाँ पे ज़ीरो है, तो क्या आउटपुट भी ज़ीरो आता है? प्लीज़ रिस्पॉन्ड बच्चों। यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे ज़ीरो है, तो क्या आउटपुट भी ज़ीरो आता है? हाँ। अगर यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, तो आउटपुट भी वन आता है क्या? हाँ। तो पता है इससे मुझे क्या सीखने को मिला? एंड का जो लॉजिक होता है वो तो ये होता है ना, ए डॉट बी। एंड का लॉजिक होता है बेटा ए डॉट बी। तो इससे मुझे क्या सीखने को मिला पता है? अगर मैं लिखूंगा ए डॉट ए तो आंसर आएगा ए। कुछ समझ में नहीं आया सर। अगर मैं लिखूंगा बी डॉट बी तो आंसर आएगा बी। अब सुनो एक बार ध्यान से, यहां पे भी सेम इनपुट था, यहां पे भी सेम इनपुट था, जो भी इनपुट था क्या आउटपुट भी वही आया है? यानी कि अगर ज़ीरो डॉट ज़ीरो लिखा गया तो आंसर ज़ीरो आया है। हाँ। अरे तो ज़ीरो कुछ भी हो सकता था ना, ज़ीरो को मैं ए लिख सकता हूँ, बी लिख सकता हूँ, सी लिख सकता हूँ, इनपुट को तो मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। यानी कि अगर ए डॉट ए लिखा जाए तो आंसर ए ही आ जाता है। क्या आप मानते हैं ये बात? देखिए यहाँ पे भी चेक कर लीजिए, इसको अगर आप ए मान लेंगे, इसको अगर आप ए मान लेंगे तो वन डॉट वन की वैल्यू भी वन के बराबर है, यानी कि ए डॉट ए की वैल्यू ए के बराबर ही आ जाएगी। ये एक ऑपरेशन है Boolean अलजेब्रा का जो आपको याद रखना है। मैं चाहता तो डायरेक्ट बोल देता ए डॉट ए ए ही होता है, बट तुम्हें वहां पे रटना पड़ जाता, और मैं रटना को बिल्कुल पसंद नहीं करता, मतलब मैं रटना पसंद नहीं करता, ये कह रहा हूं मैं, ठीक है। तुम कुछ भी समझ लेते हो, रटना पसंद नहीं है मुझे। मैं जब भी बोलता हूँ रटना पसंद नहीं है, बच्चे पूछते हैं सर रटना है कौन आखिर, पहले ये तो बताओ। एनीवेज, ए डॉट ए बराबर ए, यानी कि वन डॉट वन बराबर वन, जीरो डॉट जीरो बराबर जीरो, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे भी एक चीज होती है जो काफी इंपॉर्टेंट है। अगर मैं वन प्लस कुछ भी कर दूं, यहाँ पे ए कर दूं, वन प्लस बी कर दूं, कुछ भी कर दूं, ठीक है, अगर मैं वन प्लस कुछ भी कर दूं ना तो आंसर हमेशा वन आता है। देख लो एक बार चेक करके देख लो, यहाँ पे लॉजिक क्या है, ए प्लस बी का ही तो लॉजिक है ना बच्चों, ए प्लस बी का लॉजिक है यहाँ पे। तो देखो वन प्लस जीरो कर दो तो भी वन आता है, वन प्लस जीरो तो वन आ ही रहा है, वन प्लस वन कर दो तो भी वन आता है। यानी कि वन के साथ आप कुछ भी ऐड कर दो, यहाँ पे जीरो और वन ही तो ऐड कर सकते हो, और क्या ऐड कर दोगे, है ना। ये तो डिजिटल सिग्नल है, या तो जीरो ऐड होगा या तो वन होगा। तो आप यहाँ पे या तो जीरो रख दोगे या तो वन रख दोगे, कुछ भी रख दो आंसर वन ही आएगा। तो एक और तुम्हें प्रॉपर्टी मैंने सिखा दी इसके अलावा कि अगर वन प्लस कुछ भी कर लो, एक्स कर लो, वन प्लस वाई कर लो, कुछ भी कर लो, आंसर हमेशा वन आएगा। और ये बात समझना कि ये X Y A B C D इनके साथ बिल्कुल इमोशनल मत होना, ये कुछ भी लिखा जा सकता है इसको, है ना। तो बेटा दो ऑपरेशन कौन कौन से सर ने सिखा दिए, ए डॉट ए ए होता है और वन प्लस ए वन होता है। अब आ जाओ इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत मजा आएगा तुम्हें। देखो सबसे पहले बच्चों यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन को देखा जाए तो जरा एक बार आउटपुट्स लिख लेते हैं हर गेट के बाद, ठीक है। ये कैसा गेट है और इनपुट क्या क्या है, W और X, तो आउटपुट क्या आएगा इसका, इसका आउटपुट आएगा W प्लस X। सही है बेटा, चेक करो, चेक करो सर सही तो पढ़ा रहे हैं ना, चेक कर लो एक बार। यहाँ पे देखो W और Y है और गेट है, तो आउटपुट क्या आएगा बेटा, W प्लस Y। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अब ये दोनों आउटपुट्स, ये वाला आउटपुट और ये वाला आउटपुट, इसका इनपुट बन जाएगा, एंड का इनपुट बन जाएगा। एंड में ये एक इनपुट है, ये दूसरा इनपुट है, तो एंड का आउटपुट क्या आएगा, दिस मल्टीप्लाइड बाय दिस। सही कह रहा हूं क्या? तो आपका एंड का इनपुट आएगा, मतलब आउटपुट आएगा, क्या लिख रहा हूं मैं अभी, एक second, sorry printing mistake, W plus X multiplied by W plus Y। एक बार चेक करके बताओ सबको समझ में आया? ये W और X था तो इसका आउटपुट हुआ W प्लस X, ये W और Y था तो इसका आउटपुट हुआ W प्लस Y, और अब ये AND गेट है तो इसका आउटपुट होगा इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, तो आंसर ये आएगा, है ना बेटा, है ना, है ना। अब देखना इन दोनों को ओपन करो, मल्टीप्लाई करो, तो W इंटू डब्ल्यू हो जाएगा W dot W, W into Y क्या हो जाएगा बेटा, W Y, W into, sir ये तो हो गया, X इंटू W क्या हो जाएगा, W into X, X into Y क्या हो जाएगा बेटा, X इंटू वाई। ठीक है, हाँ अब बताओ W इंटू डब्ल्यू क्या होता है? अभी सिखाया है, अभी सिखाया है दो मिनट पहले बेटा, बिल्कुल गजनीज की तरह बिहेव मत करना, अभी अभी सिखाया है। ए डॉट ए कर लो, बी बी डॉट बी कर लो, डब्ल्यू डॉट डब्ल्यू कर लो, आंसर डब्ल्यू ही आता है। आता है क्या? हाँ, तो डब्ल्यू डॉट डब्ल्यू जहाँ पे आया था ना, वहां पे मैं सीधा डब्ल्यू ही लिख सकता हूँ, सिर्फ डब्ल्यू लिख सकता हूँ। ठीक है, बहुत बढ़िया। प्लस डब्ल्यू वाई हो गया ये अपना, प्लस यहाँ पे W X plus X Y तो है ही। ठीक है, अच्छा अब देखना सर क्या करते हैं। अब मैंने यहाँ पे W को कॉमन ले लिया, W को मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचा यहाँ पे वन, और यहाँ पे क्या बचा बेटा y। सही है ना, है ना। प्लस यहाँ पे बचा W X plus X Y, बहुत बढ़िया। अब बताओ वन प्लस वाई क्या होगा? वन प्लस वाई आखिर क्या होगा बच्चों? तो one plus Y, one plus कुछ भी कर लो वन ही आता है। वन प्लस ए कर लो, वन प्लस बी कर लो, वन प्लस वाई कर लो, वन आता है। तो इसीलिए मैं लिखूंगा वन प्लस वाई को वन, ये वन हो गया, ये सिर्फ डब्ल्यू बचा, सिर्फ डब्ल्यू बचा। धीरे धीरे इसको हम खत्म कर रहे हैं, शॉर्ट कर रहे हैं। Plus W X plus X Y आ गया यहाँ पे, है ना। वन प्लस वाई वन हो गया, फिर ये बच गया। अब देखो यहाँ से फिर से डब्ल्यू बाहर ले लो, तो यहाँ पे बचेगा one plus X plus X Y. Same चीज रिपीट कर रहा हूँ, ध्यान से देखोगे तो। फिर से वन प्लस एक्स क्या हो जाएगा, वन प्लस कुछ भी करो वन ही आता है, तो ये वन हो गया, सिर्फ डब्ल्यू बचा, ये वन हो गया ना बेटा, प्लस एक्स वाई, और मेरे ख्याल से यही आपका आंसर है, हो गया।
मुझे पता है लॉजिकल चीज है, तभी आराम से सिंसियर होके पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल तुम्हें भी सिंसियर होके पढ़ना है, ठीक है। हाँ जी, बात समझ में आ गई? रत्ना के फैंस, बात समझ में आ गई क्या तुम्हें? कम ऑन, खत्म। अगर बात समझ में आ गई तो एक बार जल्दी से दिल बना दो। और बच्चों मैंने आपको लॉजिक गेट में नॉर्मल क्वेश्चन भी सॉल्व करना सिखा दिया, जहां पे आप 0 1 1 0 लेके लॉजिक लगा सकते हैं, और बूलियन अलजेब्रा के क्वेश्चंस कैसे करते हैं ये भी सिखा दिया, ठीक है। तो बस ये दो चीज़ें आपको याद रखनी है। ए डॉट ए करेंगे तो ए आंसर आएगा, 1 प्लस ए करेंगे तो आंसर 1 आएगा। इससे आपका क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। अगर इसमें कोई भी डाउट रह जाए तो इस पार्ट की रिकॉर्डिंग एक बार देख लेना, पक्का तुम्हें पूरी पूरी फील आ जाएगी, ठीक है बेटा। चलो मेरी एक प्लस की क्लास है, I will have to go, ठीक है। थोड़ा हल्का फुल्का डिनर करके फिर क्लास लेते हैं। 7:30 को प्लस की क्लास है, आज उनको बहुत बढ़िया टॉपिक पढ़ाना है करंट इलेक्ट्रिसिटी में, ठीक है बेटा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, ठीक है बच्चों। ट्रांस कंडक्टेंस से आपके NEET में वैसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं बच्चों, जितना मैंने पढ़ाया है वही आपके सिलेबस में है NEET के, ठीक है। Bye bye everyone, see you soon in the next class, have a nice day बच्चों। जाते जाते कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर देता हूँ। और डीपीपी कहाँ से डाउनलोड करनी है आपको, डीपीपी का लिंक कौन सा है बेटा, एक बार जल्दी से देख लो लिंक, ठीक है। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, आ, हाँ ये लिंक है, link T R dot E E slash Gaurav Gupta, यहाँ पे जाइए, डीपीपी मिलेगा, ठीक। लिंक ओपन हो रहा है ना, सही से टाइप करोगे तो ओपन होगा, सही से टाइप नहीं करोगे तो क्यों ओपन होगा, मना कर देगा वो ओपन होने से। लिंक टी आर के बाद एक डॉट लगाना है, यहाँ पे कोई स्पेस नहीं है, डॉट लगाना है, फिर डबल ई लिखना है, स्लैश मेरा नाम लिखना है, दैट्स इट, ठीक है। चलिए तो बच्चों जाने से पहले, और कल वो न्यूक्लियर वाली क्लास है, कोई बच्चा फिर लिख रहा है न्यूक्लियर फिजन, न्यूक्लियर फिजन नहीं हुआ है, कल होगा, ठीक है। कल 4 पी एम को क्लास है, ये न्यूक्लियर वाला जितना भी पार्ट है सब खत्म होगा कल। तो बच्चों जी जी लाइफ कोड लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, 3 month, 6 month, 1 year, 2 year, सारे ऑप्शन हैं आपके पास। और साथ ही साथ आपके पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन है, सेम कोड लगा सकते हैं, इससे आपको आइकॉनिक भी मिल जाएगा। और बच्चों यहाँ पे एक स्लाइड मिसिंग है, बट मैं आपको ऐसे ही बता देता हूँ, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर यानी कि कल, कल 11 बजे क्या होने वाला है, कल 11 बजे होने वाला है कॉम्बैट, अनअकैडमी कॉम्बैट, जो कि एक टेस्ट है जो आप अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करने के बाद ले सकते हैं, तो प्लीज़ वो भी कर लेना। संडे को होता है बच्चों, हर ऑल्टरनेट संडे को होता है, every fortnightly, and this is very helpful for all of you, ठीक है। तो चलिए इस भावुकता के साथ क्लास को ख़त्म करते हैं, ठीक है। आज आखिरी सेशन था हमारा एक्चुअली ट्वेल्थ का, तो सबसे पहले तो आप सभी के लिए ढेर सारी तालियां बच्चों, सिलेबस हमारा फिनिश हो चुका है, डंके की चोट पे बहुत ढंग से हमने ख़त्म कर लिया सिलेबस को। सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर नहीं किया है तो, और बेल आइकन दबा देना, शेयर कर देना, लाइक कर देना। सिलेबस खत्म हुआ है, हम नहीं, हम हैं अभी भी, है ना, हम अभी भी हैं, हम अभी भी पढ़ाते रहेंगे आपको, और डीपीपी आपको देते रहेंगे और बढ़िया से प्रैक्टिस करवाते रहेंगे। Do check out these channels as well, and G G life code लगा के आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। चलो everyone, bye bye, bye bye, see you soon guys, have a nice day.